Hello friend, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम बना रहे हैं lauki ki barfi। इसके लिए हमने ये दूध लिया है, आधा लीटर दूध है। तो हम यहाँ पर इसको गैस पे हमने चढ़ा दिया इसको, और गैस की फ्लेम को आपको तेज़ ही रखना है। तो यहाँ पर पंद्रह बीस मिनट लग जाएँगे इसको गाढ़ा होने में, और जब तक ये गाढ़ा होगा ना तब तक हम इसको चलाते हुए ही ऐसे पका लेंगे। तो इधर ऐसे चलाते रहेंगे। तो इधर जब हमारा गाढ़ा हो जाएगा ना इस तरह से ऐसे मावा की तरह, तो ये देखो ऐसे ये बन गया ना। तो ये अच्छे से ये आप घर पर बनाओ, अच्छे से बन जाता है, बस थोड़ा टाइम लगता है। और पंद्रह बीस मिनट जैसे दूध थोड़ा था तो दूध उसी हिसाब से लगेंगे। तो ये हमारा निकल आया। मन करे ना फटाफट बना लो, घर पे दूध रखा हो, जल्दी से मावा बना के और अपने मिठाई तैयार हो जाती है। तो इधर हमने ये मावा ऐसे बना लिया, अब हम इसको निकाल लेंगे। ये देखो कितना बढ़िया बन गया ना, कोई मिलावट नहीं, कुछ नहीं, अपना दूध का मावा बनकर तैयार हो गया। ये निकल आया इतना, सौ डेढ़ डेढ़ सौ ग्राम होगा। तो इसको ये बन गया। अब इसको साइड पे रखते हैं और इधर हम अब lauki की तैयारी करें। तो lauki को हमने अच्छे से साफ़ कर लिया, धुल लिया। अब इसको हम अच्छे से छील लेंगे। इस तरह से आपको अच्छे से पूरी lauki को छील लेना है। छील के फिर इसके दो या तीन पीस करके अच्छे से इसको, मतलब हमको इसको कद्दूकस करना है। तो इधर हमने छील के ये देखो इस तरह से ऐसे पीस कर लिए। अब इसके अंदर का सारा गूदा हमको निकालना, जो बीज ईज होता है ना, वो सारा गूदा इसका अच्छे से हमको साफ कर देना है। ये ये नहीं रहना चाहिए, क्योंकि ये जब barfi में जाएगा ना तो अच्छा नहीं लगेगा, बीज ईज जाएगा ना तो और भी नहीं अच्छी लगेगी। तो बीज गूदा इसका सारा हमको साफ करना है। इस तरह से ऐसे इसके बीज का सारा निकाल देना है और इस तरह से ऐसी साफ हो जाएगी ना, इसको एक साइड पे रख लेना। ऐसी सारे हम कर लेंगे, फिर हम इसको कद्दूकस कर लेंगे। तो इधर हम मैं आपको दिखा रही हूँ कि ना तो बड़े से करना है ना बिल्कुल छोटे बारीक से, ये मीडियम वाले से हम कद्दूकस इसको कर लेंगे। इसके लच्छे अच्छे निकलते हैं मीडियम साइज वाले से। ऐसे इस तरह से ऐसे कद्दूकस कर लेंगे सारा, और कद्दूकस करते जाएँगे। और एक बॉल में आप पानी रख लेना, उसमें ये लच्छे सारे आप इसमें ऐड करते रहना, क्योंकि अगर आप ऐसे थाली वाली में ऐसे खुले रखोगे ना तो ये काली पड़ जाएँगे। तो आप कद्दूकस करते जाना, साथ साथ पानी में डालते जाना, तो ये हमारी बिल्कुल काली नहीं पड़ेगी। तो इस इधर हमने ये कद्दूकस कर लिए, ये सारे एक बोल में डाल दिए। अब इनको दो तीन बार अच्छे से वॉश करके इनको साफ करके हम अच्छे से दोनों हाथों से इसको ऐसे लड्डू की तरह बना के इसका सारा पानी हम ये मतलब निचोड़ देंगे ऐसे अच्छे से। ऐसे लड्डू की तरह करके इसका सारा पानी हमें निचोड़ देना है, बिल्कुल एकदम ड्राई कर लेनी है इस तरह से। ऐसे सारी हम साफ़ कर लेंगे। और जो बाद में रह जाए ना, वो आप मतलब छन्नी में डाल के उसको लौकी लौकी अच्छे से निकाल लेनी है। सारी इसी तरह से करनी है। तो ये देखो हमने कर लिया, अब हम इसको अच्छे से ऐसे फोड़ देंगे इसको, से बिल्कुल सारी ऐसी एक एक सी हो जाए मिक्स। तो अब हम चलो ले चलते इसको हम कढ़ाई में पकाएँगे। तो इधर हमने ये यहाँ पर ये फ्राई पैन हमने रख दिया इधर, और यहाँ पर हम इसमें दो चम्मच घी ऐड कर देंगे। आप इस तरह से lauki ki barfi बनाओ, बहुत अच्छी बनती है और बहुत soft भी बनेगी आपकी। एक बार ज़रूर ट्राई करना। और अगर आप इस तरह से बनाओगे ना तो बहुत बढ़िया बनेगी। और जब बन जाए एक बार आप ट्राई कर लेना। और ये recipe हमारी अच्छी लगे तो प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो। तो इधर हमारा घी थोड़ा गर्म हो गया, फिर हमने ये lauki सारी इसी में ऐड कर दी है। तो इसको हम 10-15 मिनट के लिए अच्छे से इसको हम पका लेंगे यहाँ पर धीरे स्लो गैस पे। तो इधर हम इसको अब पाँच मिनट के लिए ढककर पकाएँगे जब तक ये lauki हमारी soft ना हो जाए। तो जब पाँच मिनट बाद फिर बीच बीच में आप चलाते रहना इस तरह से, और इधर हम फिर इसको मतलब चेक कर लेंगे कि ये हमारी थोड़ी मतलब soft हुई है कि नहीं। तो फिर जब हमारी ये soft हो जाए तब हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे। तो इधर हमने ये कटोरी भर के चीनी ली है और आधा कटोरी और, और इसमें ऐड की, तो मतलब डेढ़ कटोरी हमने इसमें चीनी ऐड कर दी है। चीनी इसमें थोड़ी ज़्यादा मीठी मतलब मीठा हो जा, चीनी हो जाती है, क्योंकि अगर चीनी नहीं डालेंगे ना तो फिर ये हमारी जमेगी नहीं अच्छे से। तो यहाँ पर हमने ये इलायची का पाउडर डाल दिया है, इसका फ्लेवर अच्छा लगता है। तो दो तीन इलायची कूट के इसमें आप पाउडर बना के इसको डाल देना। तो इधर इधर हमने ये जब थोड़ी गाढ़ा हो जाए ना चाशनी, मतलब चीनी की चाशनी सी हो जाए ना, फिर इसमें आप एक चम्मच भर के मतलब ये दूध ऐड कर देना। कच्चा ले लेना या मतलब गरम दूध, कैसा भी मतलब दूध होना चाहिए। तो ये एक चम्मच अगर आप इसमें दूध ऐड कर दोगे ना तो ये वाइट हो जाती है। जब हमारी ये जमती है ना तब एकदम सफ़ेद हो जाती है ये दूध का, ये है एक ट्रिक नहीं। तो फिर ये दूध इसमें आप ऐड कर दोगे तो ये बिल्कुल एकदम सफ़ेद हो जाएगी। जैसे ये चीनी इसमें पड़ती है ना, थोड़ी थोड़ी लगती है ना कि काली काली सो रही है, अगर आप इसमें दूध डाल दोगे ना तो बिल्कुल ये सफ़ेद हो जाएगी। तो यहाँ पर ये आप देख लेना पानी में डाल के ऐसे जमने लगे ना तो फिर आप गैस को बंद कर देना। तो इस इस तरह से हो जाए, ऐसे आपको लगे कि हाँ अब ये जम जाएगी, तब आपको गैस बंद कर देनी है। तो यहाँ पर हमने गैस को बंद कर दिया और इसमें जो हमने अभी मावा बनाया था ना, वो इसमें ऐड कर दिया है। इसको अच्छे से इसमें लौकी और चीनी में अच्छे से इसको मिक्स करना है। साथ ही साथ जल्दी जल्दी आप गरम आपको गरम में ही करना होगा, ठंडी हो जाएगी ना फिर जमने लगेगी, तो फिर जल्दी से आपको ऐसे किसी भी बर्तन, प्लेट किसी में भी आपको जल्दी से इसको निकालना भी है। तो उसमें प्लेट में या थाली में आप उसमें नीचे घी लगा लेना, फिर आप इसमें मतलब उसको पलट देना, फिर इसको अच्छे से आप फैला देना, नहीं तो फिर ये बहुत जल्दी जमने लगती है खोआ पड़ने के बाद। और खोआ आप तभी डालना जब उस मतलब गैस को बंद कर देना, नीचे उतार लेना उस पर। तो इधर हमने ऐसे फैला दी। अब इसके ऊपर हम थोड़ी ये ये नारियल का बुरादा इसमें लगा देंगे। तो इस तरह से आप कोई भी अपने ड्राई फ्रूट मन चाहे लगा लो। तो यहाँ पर हमने ये नारियल का बुरादा इसमें लगा दिया अच्छे से, इसमें हाथों पे इस तरह से हाथों से इसको अच्छे से थोड़ा दबा देंगे। और इसको पंद्रह बीस मिनट के लिए हम या तो फ्रिज में दस मिनट के लिए रख दो, बाहर रख दो तो पंद्रह बीस मिनट के लिए बाहर रख दो, वहाँ भी टाइट हो जाती है। जब ये थोड़ी टाइट हो जाए ना, तब आप इसके पीस निकाल लेना। ज़्यादा देर मत रखना, जैसे घंटे भर रख दी तो फिर ये ज़्यादा टाइट हो जाएगी, फिर आपको पीस करने में, इसको कट करने में दिक्कत होगी। तो इधर हम इस तरह से आप इसके ऐसे पीस बना लेंगे। और बहुत अच्छी जमी थी, एकदम से soft और ना ज़्यादा मतलब टाइट हुई, ना ज़्यादा मतलब वैसी रही जो जम ना सके। तो चीनी और लौकी मतलब सारी चीज़ें मेजरमेंट एकदम सही था। तो ये देखो इस तरह से ऐसे पीस निकल आए और बहुत बढ़िया बनी है। आप इस तरह से बनाओ, एक बार खाओ और अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो। Thanks for.